वीकेंड का वार शुरू होने से पहले अली ने दी रुबिना को लेकर जैस्मीन को बड़ी हिदायत क्या हिदायत दी है अली ने? चलिए हम आपको टेली टॉकीज के इस एक्स्क्लूज़िव वीडियो में बताते हैं लेकिन अगर अभी तक आपने सबस्क्राइब नहीं किया है तो विग बॉस की चटपटी मसालेदार खबरों को जानने के लिए टेली टॉकीज को सबस्क्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें बिग बॉस के घर के अंदर अली गॉनी और जैस्मीन भसीन अभी फिलाल दोनों हैं और ऐसे में वीकेन के वार की शूटिंग शुरू हो इससे पहले अली गॉनी जाकर बात करते हैं सुभे सुभे जैस्मीन भसीन से वो जैसमीन को समझाते हैं कि देख जैसमीन मैं कोई भी सीन वीकेंड के बार पर नहीं चाहता मैं नहीं चाहता कि भाई आकर क्लास लगाएं या डाटें या तेरा और रुबिना का मुद्दा उठाएं तो इसलिए मैं तुससे कह रहा हूँ कि तू अब रुबिना के साथ कोई भी लड़ाई मत करियो क्योंकि टास्क के दौरान तुम दोनों के बीच में जो कुछ भी हुआ था इस पर भाईजान जरूर सवाल उठाएंगे और अगर वो सवाल उठाएंगे तो मुझे पता है तू भी बोलेगी और रुबिना भी बोलेगी जिसके बाद ये लड़ाई और जादा अगली हो सकती है तू अब कंटेस्टेंट नहीं है इसलिए मैं नहीं चाहता कि तेरी इमेज जरा सी भी और डेंट हो वैसे ही जब से तू आई है काफी कुछ हो चुका है इसलिए कोशिश करियो कि तू कुछ भी मत बोलियो रुबिना को ऐसे में जास्मीन कहती है कि अली अगर वो मुझे बोलेगी तो मैं भी बोलूँगी ना तो अली कहता है देख वो कभी भी पहल नहीं करती है इसलिए तू भी पहल मत करियो इस बार दोस्तो साफ हो चुका है कि अली जान चुका है कि कभी भी रुबिना लडाई के लिए पहला कदम नहीं उठाती है पहला कदम जास्मीन ही उठाती है आपका इसके बारे में क्या कहना है कामेंट्स में में जरूर लिखकर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें सबस्क्राइब नहीं किया है तो सबस्क्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दें